रामगण का चुनाओं आने वाला है, सरकार तो बजाएगी कि ये है 300 का लिस्ट, ये 388 बच्चों का जिसको हमने ज्वाइनिंग दे दिया, ये कर दिया वो का, तो आप क्रेडिट लेंगे, 25 का अलग क्रेडिट, दिसंबर में कोट का फैसला आया, जन्वरी आज इतना तारी हो गया, क्या आप लोग रामगण चुनाओं को लेकर आलमगीर आलम दबाब बना रहे थे, मुख मंत्री पर, या जैसे सीपे के रिजल्ट दे दो रिजल्ट, आज में हर विभाग में सिर्फ आपका विभाग नहीं, हर विभाग में बहुत ज्यादा अधिक वेकेंसी है, तो उसको आप लोग कैसे करेंगे, क्योंकि आपके पास अभी कोई नियोजन निती नहीं है, सरकार, इसी साल में हम लोगों ने लोगों को रोजगार देनी के काम करेंगे, जो वेकेंसी खाली है, गारजियन इस दोरान 2017 से भर के तैयार थे, कि हम तीनाजार फी दे रहे थे धरना दे रहे थे, आपको कोस रहे थे, बच्चे भी आपके खिला फला अंगामा कर रहे थे, आज जब रिजट निकल गया तो उनको कुछ कहिएगा, रामगड का चुनाओं आने वाला है, सरकार तो बजाएगी, कि ये है एक तीस सो का लिस्ट, ये तीनाजार अठासी लेकिन हमने बराबार उनको हुसला देने के काम किया, जो आपका नहीं जयान हम जरूर करेंगे, और हमारे मननों में खवंदरी पॉजिटिव हैं, और हमारे आला का मन, जो दिली के हैं, वो भी बार बार बोलते थे रहे उसका काम करूप, उहां भी चिठी लोग पुचाता है तक हमारा सुरवाती दोर से हमारा यह सोच है कि लोग को जोजगात यतना हम जोड सके हैं, और उन्होंने देने के काम किया, दन्यवाद, ठीक है सर, अब रहा बात की अब आगे की नियुक्ति को लेकर आप लोग क्या सोचे, क्योंकि राज में हर विभाग में, सिर्फ आ आप लाता है, और हाइकोट का निर्णा आने के बाद उसको रुग गया, और हमारे पास शरीफ डो साल की वक्त है, उसमें दो साल नहीं किनते हैं, पंदरा मेहना हम किनते हैं, पंदरा मेहना के अंदर जो हमारी मर्णिय मुख्मंतरी से हमको वेक्टिकर्ण बात हुई, कि ह लोग जल से जल नियोजन नितिन लाकर फुल प्रूप नियोजन नीति ताकि हाई कोड़ा सूप्रीम कोड़ में निरस्त नहीं हो हर बिंदू को इसी साल में हम लोगों को रोजगार देनी के काम करें के जो वेकर सिस्काली है कितना कोई आकडा बता सकते पांच लग का वादा जिट लोग नहीं बताएंगे लेकन मैक्सिमम लोग को जो विवाग में अभी भी रिख्तियां हैं उसको लेंगे कुछ लोग जो हैं पहले से काजरत हैं बारा साल आठारा साल बीस साल हो गया उसका भी आज तक परवन नहीं हो उस पर भी विचारा हम लोग कर रहें तो हर अच्छा लोग को निया जन मिलेगा और इसी साल दो आजार टैस मार्स तक जाने नहीं देंगे उसके पहले हम लोग कर देंगे मेरे एक यह सवाल है आखरी सर दिसंबर में कोट का फैसला आया जन्वरी आज इतना तारीक हो गया क्या आप लोग रामगर चुनाओ को लेकर आलमगीर आलम दबाब बना रहे थे मुख्मंत्री पर या जैसे सीपे के रिजल्ट दे दो रिजल्ट करतें दबाब का राजनीति आलमगीर आलम नहीं किया और हम हमेंसा कहते हैं मेरा एक ही उद्देस है कि हर चेहरा पर हम उसकान देखना चाहते हैं आज उनका नियोजन का फैसला हो चुका है आप उनको एक परड़मेंट लेटर मिलेगा उनको यह खुशी होगा हमारा दिल को तस्सिली मिलेगा और अलमगिर अलम कभी भी प्रेसर नियोजन निति होने के कारण उन ल cater नहीं करने कर पाए हम लोग को उन वह मीजहनों को सभाय जो गारजियन दवरान 2017 से भर के तेए आज जब रिजर्ट निकल गया तो उनको कुछ कहिएगा बस इतना ही हम कहना चाहेंगे जाएंगे जिन बच्छों का अपनेटर जा रहे हैं उसके उजल्व हैं करते हैं और ही कहते हैं कि आपके जो काम दाइत दिया जाएगा उसाथ परसिष्ट निश्टक पुर्वक आप न लोगों के लगे कि नौजवान आये हैं और नहीं तरीका से काम करके इसको आगे ले जाने के काम किजिए यही हमारा लिए सबसे बड़ी खुशी के बात होगी कि नौजवान गये और अच्छा काम कर रहे हैं और निश्टा के साथ काम कर रहे हैं नियम का नुसर काम कर रहे तो मुझे खुशी लगी तो मंत्री आलमगीर आलम का ये मानना है कि सिर्फ यही निपती नहीं पंचायच सचीव अभियर्ती हमारे विभाग से जरूर थे हम डीप उसमें घुसे हुए थे आज बहुत ज़्यादा खुश हैं लेकिन इनका दावा है कि सरकार ने जो वादा कि या था खासकर नियोजन को लेकर हम अर वादा निवाएंगे और मार्ट से पहले नई नियोजन नीती लेकर आएंगे ताकि अधिक से अधिक लोगों को सरकारी नोकri दिया जा सके तो जो बच्चे सफल हुए हैं उनों सभी को शुकरिया बहुत सारी सुब कामना है बहुत सारी खुशिया आप मनाई है और जो जो सफल हुए है उनको भी निरास होने की जरूरत नहीं है अगर सरकार वाकई में जल से जल निउक्ती देने लगी तो आपको भी कोई दूसरा मोका जरूर मिलेगा शुक्री the follow-up dot in like share and subscribe www.thefollow-up.in